Hello everyone, welcome to speed mathematics. आप सभी का स्वागत है। आज ज्योमेट्री का मैं चाह रहा हूं कि सारे ज्योमेट्री के क्वेश्चन जो वृत्त से सर्कल से हैं उसको आप तक पहुंचाया जाए। बहुत सारे बच्चों का ज्योमेट्री बहुत जो सर्कल खास करके मेरे पैकेज का है तो वो ज़्यादा परेशान करता है, बच्चे कर नहीं पाते हैं या फिर एक बार देखते हैं भूल जाते हैं। मैं चाहता हूं कि उसको जितने बार आपको कंफ्यूजन हो उतना बार देखें। तो रिकॉर्ड कर रहा हूं। सवाल पहला है, इसके पहले वाले वीडियो में आपको 59 तक है, इसमें 60 से आपको रिकॉर्ड कर रहा हूं। आइए देखते हैं सॉल्यूशन 60 तक से। देता है कि चित्र दिया हुआ है, ऊपर दिए चित्र दरअसल बगल में चित्र है। एंगल AOC 100 degree है, AOC ये 100 डिग्री है, ये 100 डिग्री है AOC, और पूछता है ABC, ये पूछता है। अब आपको पता है कि कभी भी सेंटर पर का कोण जो होता है वो उसका परिधि पर का कोण आधा होता है। अगर ये 2 थीटा है तो ये थीटा होगा, ठीक है। लेकिन अगर मैं ऐसे खींच दूं तो ये थीटा है तो ये 180 माइनस थीटा होगा, और ये बाहर वाला जो एंगल है वो आपका हो जाएगा थीटा। बाहर का एंगल क्या होगा, थीटा हो जाएगा, ठीक है। तो है यहां पर कि अगर सवाल ये दिया हुआ हो कि ये निकालिए, तो मैं एक काम करता हूं, बाहर वाला ये 100 है तो ऊपर वाला तो ये 50 हो जाएगा। अगर ये 50 हो जाएगा तो बाहर वाला 50 हो जाएगा, या फिर ये 130 हो जाएगा, क्योंकि ये लीनियर पेयर हो जाता है ये पूरा। तो ये चीज ध्यान देना है आपको कि ये थीटा होता है, ये पहले 2 थीटा हुआ तो परिधि सरकमफेरेंस एक ही चाप पर का परिधि पर का बना कोण सरकमफेरेंस पर का बना कोण का दुगना होगा सेंटर पर का कोण, और सेंटर पर का कोण दुगना हुआ। अब देखो इसके अपोजिट वाला जो कोण होता है ये चूंकि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल हो गया तो अपोजिट वाला 180 माइनस थीटा होता है, और इसीलिए बाहर वाला थीटा हो गया। तो ये पूरा आपको समझ लेना है, उस पर आधारित बहुत सारे सवाल रहते हैं। मैं 62 नंबर क्वेश्चन देख रहा हूँ, सॉरी 61 नंबर क्वेश्चन देख रहा हूँ। 60 से मैंने सोल्यूशन इसमें शुरू की है। वो एक वृत्त का केंद्र है और चाप ABC O पर 130 डिग्री कोण बनाता है। वो एक वृत्त का केंद्र है, वो सेंटर है, और O पर ABC चाप कोई है। देखिए भाषा में कैसे देता है, कहता है कि ABC कोई चाप है और AB को P तक बढ़ाया गया है। अच्छा, ये जो चाप है ABC, अगर कभी भी रहेगा BC ABC यानी कि AC होना चाहिए था, लेकिन ABC देता है कि बीच में कहीं B होगा। ये कोण आपको डिनोट कर लेना है। ये कोण कहता है कि <coughs> सॉरी बहुत गला फंसता है, ये कोण कह रहा है कि ये जो है आपका 130 डिग्री है, ठीक है। अब कहता है कि तदनुसार यदि AB को P तक विस्तार किया जाए, AB extend किया जाए कहां तक, P तक, मान लीजिए P तक बढ़ा दिए, तो पूछता है कि APC कितना है, तो पूछता है BPC कितना है, सॉरी ये आपका PBC, ये कोण कितना है आपका, ये कोण आपका कितना है। तो अभी बताए हम कि अगर ये 130 है तो परिधि पर का कोण, सरकमफेरेंस पर का एंगल जो होगा सो आपको इसका आधा हो जाएगा 65, और अगर ये 65 है तो यहाँ पर भी ये 65 होगा। अभी पिछले वाले क्वेश्चन में हमने डिस्कस किया है, 65 हो जाएगा, ठीक है। तो डायरेक्ट पूछता है, आंसर हो जाएगा 65। आगे देखते हैं सवाल। सवाल है कि दिए गए चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है। ये सवाल में देखो यहाँ पर गलत दे रखा है, यहाँ पर 160 है और यहाँ 140 दिया हुआ है, इसको सुधार दीजिएगा, 140 कीजिएगा, ये 160 कीजिएगा, या फिर इसी को 140 कर दीजिएगा, कोई एक के अनुसार आंसर बनाएगा। मैं इसी को सुधार देता हूँ, ये आपका 140 मान लीजिए, AOC 140 है, 3y और तो 3y और इतना का वैल्यू निकालिए। अब क्या करना है यहाँ पे, ये 140 दिया हुआ है तो ये तो हो जाएगा x बराबर 70, क्योंकि ये परिधि पर का कोण है, ये सेंटर पर है और ये सरकमफ्रेंस पर है, तो 70 हो जाएगा। लेकिन सोचिए ये वाला और ये वाला कंप्लीमेंट्री होता है, यानी कि y बराबर, सॉरी सप्लीमेंट्री एंगल होता है, y बराबर 110 डिग्री होगा। आपको समझ में आ रहा होगा, y बराबर 110 होगा। तो ये क्वेश्चन था कि थोड़ा ये एरर था, इसमें निकालिएगा, x बराबर 10 है, y बराबर 110 है, और आप पुट कीजिएगा यहाँ पे तो मिल जाएगा 3 गुने 110 माइनस 2 गुने 70, 330 माइनस 140, तो मिल जा रहा होगा हमारा कितना, 190 which is B। तो इसमें सुधार करने की थोड़ी सी आवश्यकता है। यहाँ पर 160 दे रखा था, उसको 140 कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल आपको कहता है कि P तथा Q केंद्र वाले दो वृत्त B तथा C पर प्रतिच्छेद करते हैं। दो वृत्त एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रहे हैं, काट रहे हैं, जिनका केंद्र P तथा Q है। एक वृत्त ये है, मान लो कि एक वृत्त ये है, और दोनों के केंद्र है सो P तथा Q है, और A, B और C पर प्रतिच्छेद करते हैं। अब कह रहा है कि A और D बिंदु इस प्रकार हैं कि ACD संरेख है। यहां पर ऐसे पहले कर लेते हैं, नाम ले लेते हैं। इसका जो नाम है, इसका सेंटर है आपका P और इसका सेंटर है आपका Q। और क्या कह रहा है, और कहता है कि B और C पर प्रतिच्छेद करते हैं। चलो मैं मान लिया कि भाई B और C पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं। यहाँ पर B है, यहाँ पर C पर प्रतिच्छेद करते हैं, C पर प्रतिच्छेद करें, ठीक है। फिर कहता है कि P और Q वाले दो वृत्त केंद्र वाले वृत्तों पर क्रमशः A और D हैं। देखो A और D किस किस पर है, A और D हैं आपके वृत्त जिनका सेंटर P और Q है, और ऐसा है A और D की संरेख हो जाते हैं ACD। A और D इस तरह से हैं कि ये कोलिनियर हो जा रहे हैं। कहता है कि APB का मान 130 है, ACD collinear हो जाएगा, और कहता है APB का मान 130 है, मतलब कि APB ये जो सेंटर है यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर लेते हैं, यहाँ पर दिक्कत हो जाता है फिगर बनाने में एग्जाम में, तो इसलिए मैं बोलता हूँ कई बार कि आप क्या कीजिए, मैं जो बोलता हूँ ध्यान देंगे कि जो सेंटर पर कोण बनेगा वही वहां पर बनेगा, ये बात केयर करना है। जैसे मान लो कि ये कोण बना यहाँ पर ऐसे 130, 130, तो 130 है, तो आपको ये जो ये वाला को ज्वाइन कर रहे हैं हम, ये वाला को जोड़ दे रहे हैं, ये लाइन हमको जोड़ देते हैं, इजी बाय। पता है 130 है तो ऊपर वाला कोण आपको आ रहा होगा 65, तो ये 65 आ रहा होगा तो इधर आ रहा होगा 65, मैंने अभी बताया है ये 65 है तो बाहर वाला कोण 65 होता है। इस वृत्त का देखिए, मतलब कि आप समझिए कि अगर ये वृत्त है और यहाँ पर कोण आपका 130 है और 130 है और यहाँ पर 65 आ रहा है, तो आपको समझना चाहिए कि बाहर में जो कोण आएगा ये भी 65 होगा। अभी हम पिछले प्रश्न में बता रखे हैं, ठीक है, 65 होगा। और ये 65 अगर हो गया तो इसके द्वारा जो सेंटर पर कोण बनेगा वो भी 130 बनेगा। थोड़ा ये टेढ़ा हो गया है, इसको ठीक ढंग से लेते हैं। यानी कि जो ये कोण बनने वाला है आपका, ये वाला ग्रीन वाला को और आगे बढ़ाते हैं, तो ये जो कोण बनने वाला है आपका वो इसका दुगना बनने वाला, 130 का बनने वाला है। तो केवल इतना याद रखिएगा कि जो इस तरह से इंटरसेक्ट करेगा, जो सेंटर पर यहां पर कोण बनेगा वही कोण यहां पर बनेगा। सेंटर पर के कोण दोनों जगह पर बराबर बनेंगे। अगर ये इस पे 130 बन रहा है और फिर इस पर अगर एक स्ट्रेट लाइन खींचा गया है उसके बाद जो बन रहा है वो भी 130 होगा, इसका आंसर 130 ही हो जाएगा। I hope कि समझ रहे होंगे, क्योंकि ये वाला वृत्त का ये बाहर वाला कोण ये इसके बराबर होता है, फिर ये वाले वृत्त के ये परिधि पर का कोण है तो केंद्र पर का कोण 130 होगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। सवाल यहाँ पर फिगर बना के दिया हुआ है तो कोई बात नहीं, फिगर से ही देख लेते हैं। ABC में AB एक वो केंद्र वाले वृत्त का व्यास है, AB है सो डायमीटर है वो केंद्र वाले वृत्त का। तदनुसार यदि AOE 150 है और DOA, अच्छा ये केंद्र है, ठीक है ना, और ये रेडियस हो जाएगा। चलिए ये केंद्र है, इसका मतलब ये रेडियस, ये दोनों बराबर है, ये भी बराबर है इसके, ठीक है। और DAO 51 है और AOE 150 है, AOE 150 है। तो बोलता है कि CBE का माप क्या है, CBE का माप क्या है, CBE इसका माप पूछ रहा है, ये वाला का माप पूछ रहा है, ये कितना है। देखो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले डिनोट करूंगा किसको, ये 150 है तो ये वाला आपका इधर वाला हो गया कितना, ये 150 है तो इधर वाला हो जाएगा 30। अगर 30 हो गया तो बाकी ये 150 होना चाहिए दोनों के जोड़ के, तो ये दोनों 75 75 होगा। ऐसा क्यों 75 75, क्योंकि देखो 75 75 होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि ये दोनों रेडियस हो जाएगा, रेडियस होगा तो बाहर का कोण 150 है तो ये 75 75 होगा, और 175 अगर ये हो गया तो ये वाला जो आपका होगा 175 ये हो गया तो ये हो जाएगा 105 डिग्री, तो आंसर हो जाएगा 105। आप यहाँ पर समझिए कि किसी भी वृत्त में अगर आपको किसी भी वृत्त में यदि आपको सेंटर पर कोण दिया हुआ है ऐसे, ये आपका दिया हुआ है 150 मान लो, 30 दिया हुआ है, 30 दिया हुआ है, तो क्या आप नहीं लगता कि ये दोनों बराबर होगा और ये जो कोण होगा सो 75 75 का होगा? अगर यहाँ से मिलाते हैं तो ये दोनों 75 75 का होगा कि नहीं? वही वहां पर 75 75 का है, लेकिन सर ये बाहर वाला जब कोण पूछ रहा है तो ये हो जाएगा 105 डिग्री का। तो मुझे लगता है कि बात स्पष्ट है आपको, है ना, क्लियर होगा, हो रहा होगा, तो इसमें कोई संदेह नहीं है। तो ये सवाल था 64। देखो बहुत सारा डिस्टर्ब हो जाता है क्लास में, चूंकि आपको पता ही है कि सुबह सुबह का समय होता है ये मेरे पास, बाकी दिन भर क्लास करता हूँ। अगला सवाल देखिएगा, एक वृत्त AB एक जीवा है, एक वृत्त में AB एक जीवा है, P और Q दो बिंदु एक ही चाप में हो। अच्छा, ये भी ध्यान देना होता है कि किसी भी वृत्त का एक ही चाप में अगर P और Q है, इसका मतलब कि देखो जीवा दो भाग में बांट दिया वृत्त को, सर्कल को टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, जीवा कॉर्ड, कॉर्ड जो है सो दो भाग में बांट दिया, जीवा मतलब कॉर्ड, कॉर्ड जो है सो दो भाग में बांट दिया, और P और Q दोनों एक ही चाप में है कहीं पे, अगर कहीं पे एक ही चाप में, देखो ये सब सारे क्वेश्चन आसान है आप लोग से बनेंगे, लेकिन ये जो कहता है उसको सुनकर समझकर बनाना है, और बेसिक में तो एकदम पक्का। तो P और Q दोनों एक ही चाप में है, यानी कि ऊपर में लेना है तो ऊपर में, नीचे लेना है तो नीचे ही में, ठीक है। और APB 64 दिल है, यहाँ पर कह रहा है कि APB जो है सो 64 दिल है, यानी कि ये वाला जो कोण है APB सो 64 दिया हुआ है, 64 दिया हुआ है। अब बोल रहा है कि तो ये कितना होगा, भाई ये भी 64 होगा, 64 दिया हुआ है, 64 दिया हुआ है, 64, और तो ये पूछ रहा है कि ये कितना होगा, ये भी 64 ही होगा। सवाल तो आपको सेम चाप पर का बना कोण, एक ही चाप पर बना कोण जो होगा सो क्या होगा, बराबर होगा। आगे प्रश्न है कि ऊपर दिए गए चित्र में BYX कितना है, तो भाई BYX कितना है आप देख ही रहोगे, ये 45 है तो ये भी कितना होगा, 45 डिग्री होगा। लेकिन ये पूछ रहा है BYX ये वाला, अब देखो ये 45 है, 45 है और ये 50 है, तो 95 हो गया, 95 100 में से घटेगा बचेगा ये, 180 में से घटेगा तो बचेगा ये 5, और 9 8 17 85, जो कि ऑप्शन ए है आपका 85, यानी कि एंगल हमारा मिल जाएगा XYB बराबर 85। क्योंकि पूरा 180 होता है, ये वाला त्रिभुज हो गया ना, तो त्रिभुज के तीनों कोनों का सम कितना हो गया 180, और उसमें से दो कोण ये दे रखे हैं तो निकल जाएगा तीसरा कोण, 180 में से 95 घटा देंगे। अगला सवाल देखते हैं। आगे का प्रश्न है कि किसी वृत्त की एक जीवा AB के एक ही ओर वृत्त के दो बिंदु C और D लिए गए हैं। सेम क्वेश्चन है लेकिन थोड़ा सा बदला हुआ है। कोई वृत्त है उसके जीवा एक है, वृत्त का जीवा AB, AB के सेम पर C और D है, C और D है कहीं पर, और ACB 40 दिया है, ACB 40 दिया हुआ है, ACB 40 दिया हुआ है, और बोलता है कि DAB दिया हुआ है, DAB दिया हुआ है 65, जो अभी सवाल था वैसा ही है कुछ, ये वाला 65 दिया हुआ है, तो जाहिर सी बात है कि 40 दिया हुआ है तो ये भी 40 होना है, स्वाभाविक है, आप जानते ही होंगे। ये भी हो जाएगा 40, ये 40 तो ये भी 40, क्योंकि सेम चाप पर बना कोण ये वाला 40, तो ये भी इधर कितना 40, और 40 और 65 105, अगर 105 हुआ तो ये जो कोण हो जाएगा आपका, ये कोण 105 है तो 180 में से 105 जाएगा, यानी कि 75 डिग्री ये आपका आ जाएगा। मुझे लगता है कि सबको समझ में आ रहा होगा बात। अगला सवाल देखते हैं, प्रश्न संख्या 67 के बाद 68 देखेंगे। और 68 केंद्र वाले एक वृत्त की दो जीवाएं AB और CD एक दूसरे का P पर प्रतिच्छेद करते हैं। दो जीवाएं AB और CD एक दूसरे को P पर प्रतिच्छेद करते हैं और ADP 23 degree है और APC 70 degree है। कोई दो जीवाएं वृत्त की AB और CD एक दूसरे को प्रतिच्छेद करते हैं, A और B और C और D एक दूसरे को प्रतिच्छेद करते हैं, P पर काटते हैं एक दूसरे को, P पर काटते हैं एक दूसरे को, ठीक है। और कहता है ADP 23 है, ADP 23 है, ये कोण 23 डिग्री है, ADP 23 है और APC 70 है, APC ये जो कोण आ रहा है ना आपका वो 70 है, ठीक है, है ना, 70 है, यानी कि इधर भी 70 है, इधर भी 70 है, ऑपोजिट एंगल 70 हो जाता है। ये 23 है तो ये कितना रहा होगा कि ये 70 है, बताइए। वही पूछ रहा है आपका BCD, पूछ रहा है BCD। तो सबसे पहले आपको ये ध्यान देना है, सॉरी BCD यानी कि ये वाला कोण की बात कर रहा है, ये वाला कोण की, ये वाला कोण अगर ये निकल जाता है तो ये निकल जाएगा। सोचो ये 23 है, ये 70, ये दोनों का एक्सटीरियर एंगल है, बाह्य कोण है, और अगर 23 है और ये 70 है तो निश्चित तौर पर ये 47 आपको ये रहा होगा, 47 47 47 और 23 आपका 70 आ रहा है, यानी कि ये दोनों का योग बाह्य कोण रहा होगा। अब 47 है तो ये भी यहाँ पर कितना होगा, 47 होगा। आपको समझ में आ रहा होगा, बी इसका आंसर होगा। अगला सवाल देखते हैं, 68 के बाद 69। कहते हैं एक वृत्त की दो जीवाएं AB और CD 8 और 6 सेंटीमीटर लंबी है, उनमें BAC 90 degree है। AB और CD नहीं AB और AC, तो समझना AB और AC दिया हुआ है, इसका मतलब A जो है सो दोनों का कॉमन है। AB और AC दिया है यानी कि A दोनों का कॉमन है। अगर A दोनों का कॉमन है और AB और AC 8 और 6 है, यानी कि AB आपका 8 है और AC आपका 6 है, थोड़ा सा छोटा ले लेते हैं 6। तो A यहाँ कॉमन ले लिए, AB हो गया और ये AC हो गया, ये 8 है और ये 6 है। उनका BAC कोण 90 डिग्री है, BAC 90 degree है। आप समझ पा रहे हो बात? ये अगर 90 डिग्री है, ये 90 डिग्री है, इसका मतलब कि हमारा जो हाइपोटेनस होगा ये हो जाएगा कर्ण हो जाएगा। तो कर्ण हमारा कौन सा हो गया, BC। अगर कर्ण BC हो गया तो ये 8 है और ये 6 है, 8 है और ये 6 है, तो ये हो जाएगा आपका 10। 8 है और 6 है तो ये हो जाएगा आपका 10। और यही पूछ रहा था। अच्छा ये आपको पता है कि ये 90 डिग्री अगर बना हुआ है सरकमफेरेंस पर, यानी कि डायमीटर है, यानी व्यास पर का कोण 90 डिग्री होता है, यानी कि ये क्या है, डायमीटर है। यहां पर आपको रेडियस का दुगना रहा होगा, यानी कि 10 है तो ये r और ये r होगा, यानी कि 2r बराबर 10 होगा। तो 2r बराबर 10 है तो r बराबर कितना होगा, 5 होगा। यहाँ पर 5 सेंटीमीटर इसका आंसर होगा। ये बात ध्यान देना है, अगर कभी भी व्यास पर का कोण है तो वो 90 डिग्री होगा, या अगर कोई वृत्त में 90 डिग्री परिधि पर कोण बन रहा है, 90 डिग्री परिधि पर कोण बन रहा है, इसका मतलब यह है कि पक्का ये वाला डायमीटर होगा, व्यास होगा। ये तमाम बातों को आप समझते होंगे, जानते होंगे। वाइस वर्सा, व्यास पर का कोण 90, और अगर 90 कोण बना है तो पक्का वो किस पर बना होगा, व्यास पर बना होगा। यानी ये जो लाइन जो जा रहा होगा, जीवा जो जा रहा होगा, वो सेंटर से जा रहा होगा, ये यानी कि सबसे बड़ी जीवा होगा। ये सवाल देखिएगा, अर्धवृत्त का कोण, ये एक डायरेक्ट बोलते रहता है, आधा वृत्त का कोण, ये भी ऐसे पूछता है कि ये वृत्त है, इसका आधा का कोण कितना, आधा वृत्त का कोण 90 डिग्री होता है, आप लोग समझे, आधे वृत्त का कोण कितना होता है, 90 डिग्री होता है, ऐसे पूछ रहा था ये। और इस तरह से ये क्वेश्चन था, ये मेरा, मैं अगले क्लास में बाकी क्वेश्चन को देखता हूँ और रहने देता हूँ, आज भर इतना ही। अगले वीडियो में मिलते हैं। हम लोगों ने सॉल्यूशन किया है अभी तक 70 क्वेश्चन तक, तो 70 के बाद के सवालों का सॉल्यूशन अगले वीडियो में मिलेगा। धन्यवाद, और लगातार पढ़ते रहें, मुझे लगता है कि आप अगर पढ़ रहे हैं तो हमारे लिए भी आप काम कर रहे हैं, मेरे लिए ही नहीं, आप हर समाज के लिए काम कर रहे हैं। और अगर एक समाज में आप व्यक्ति अच्छे बनते हैं तो पूरे समाज को फायदा होता है। इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए। लगातार पढ़ते रहें, नौकरी लें। जय हिंद, जय भारत।